पाजी इस कुंडली में जब शनि की दशा चलेगी, शनि के छह साल चलेंगे, तो शनि में rahu बुध और शनि चलेगा।
हम्म। हम्म।
तो उसके इंटर में जब rahu चलेगा और बुध और शनि चलेगा, उसमें Prediction में क्या डिफरेंसेस आएँगे?
ठीक है, देखो ये टेक्निक जो है ये बहुत जरूरी टेक्निक है। ठीक है, इसमें एस्ट्रोलॉजिकल नॉलेज तो चाहिए ही चाहिए, साथ में कॉमन सेंस भी चाहिए। ठीक है, होता क्या है, अक्सर लोग जब astrology पढ़ना शुरू करते हैं ना, तो वो एस्ट्रोलॉजिकल फॉर्मूलाज में, उसके टेक्निक्स में इतना ज्यादा डूबना शुरू कर देते हैं कि वो कॉमन सेंस भूल जाते हैं, इवन कुंडली प्रिडिक्ट करते समय भी। ठीक है, और अगर आप कॉमन सेंस का इस्तेमाल नहीं कर रहे कुंडली देखते समय, तो आप ये चीज कुंडली की Prediction कर ही नहीं सकते। ठीक है, अब देखो मैं एक बात बताता हूँ, अभी रिसेंटली ना हमारे एक फैमिली फ्रेंड थे, वो एक्सपायर हो गए। ठीक है, तो वो जब एक्सपायर हुए तो उनके घर वालों ने मेरे से कुंडली दिखाई, मैंने कहा जी ये बंदा नहीं बचता। ठीक है, उन्होंने किसी और astrologer को कुंडली दिखाई, उसने बोला जी नवंबर में ये बंदा जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ठीक है, कोई अक्टूबर बोलता गया, कोई नवंबर बोलता गया। तो मुझे आके सब लोगों ने बोला पाजी वो तो कह रहे हैं अक्टूबर नवंबर में वो ठीक हो जाएँगे। मैंने कहा पाजी आप ठीक करा लो। ठीक है, अब उन्होंने कहा कि फिर वरुण जी आपकी Prediction गलत है। मैंने कहा पाजी मेरी गलत है। ठीक है, आज उस बंदे की क्रिया भी हो गई, एक्सपायर भी हो गया, अब अक्टूबर नवंबर तो आया ही नहीं। अब ऐसा क्यों हुआ? ठीक है, अब ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उस बंदे की मेडिकल कंडीशन या उसकी फिजिकल कंडीशन इस हद तक खराब थी कि मुझे दिख ही नहीं रहा था कि वो बंदा बचे। ऐसे फेज में थोड़ा सा खराब प्लेनेट भी ज्यादा जानलेवा हो जाता है। ठीक है ना, प्रपोर्शन तो देखो कि कोई भी बंदा किस हद तक प्रॉब्लम में है। ठीक है, अब एक चीज समझो कि एक कर्जा, मान लो मयंक ने मुझे पचास रुपए देने हैं तो वो कर्जा है। मयंक ने पाँच हजार देने हैं वो भी कर्जा है, पचास हजार देने हैं वो भी कर्जा है, पाँच लाख देना है वो भी कर्जा है, पचास लाख देना है तो वो भी कर्जा है। पचास रुपए से लेके पचास लाख रुपए तक का कर्जा कर्जा ही है। कर्ज के कर्ज को तो कर्ज ही बोलोगे ना। अब पचास रुपए देने होंगे तो आपको कितनी स्ट्रेस होगी, और पचास लाख देने होंगे तो कितनी स्ट्रेस होगी, उसमें कौन डिफरेंशिएट करेगा? कॉमन सेंस यूज करो।
समझ रहे हो ना? और वो सारा कुछ डिपेंड करेगा कि आपकी इनकम कितनी है, आप काम कितना करते हो। अगर आपकी अर्निंग महीने की पांच छह लाख दस लाख की है तो आपके लिए पचास लाख रुपए कर्जे की भी टेंशन नहीं। और अगर आपकी मंथली इनकम ही बीस पच्चीस हजार है तो आपको पांच हजार देना भी चुभेगा। ठीक है ना? ये दोनों फैक्टर जो हैं वो काम करते हैं। अब वैसे ही जो आपका क्वेश्चन है, ठीक है, उसका आंसर भी उसी चीज पे डिपेंड है। ठीक है, अब आपने शनि के बारे में बात की तो उसी लिहाज से मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं शनि से ही। ठीक है, अब हमने शनि की बात करी है, हम शनि को मार्क कर लेते हैं। शनि के छह साल जो हैं वो शुरू हो गए। ठीक है, अब शनि के कौन कौन से घर हैं? आठवां घर, दसवां घर, ग्यारहवां घर। ठीक है, अब इनको मैं डबल मार्क कर देता हूं क्योंकि ये घर जो हैं ये छह साल के लिए एक्टिव रहने हैं। ठीक है, ये चीज याद रखना। ठीक, क्योंकि शनि की Mahadasha हम लोग लेके चल रहे हैं। ये चार घर, चौथा घर प्लेसमेंट की वजह से, आठवां, दसवां और ग्यारहवां घर शनि के पक्के घर होने की वजह से ये चार घर छह साल की, छह साल तक एक्टिव रहेंगे जब तक शनि का पीरियड चल रहा है। ठीक, अब उसके बाद हम आ जाते हैं दूसरे स्टेप पे कि शनि में पहले दो साल जो हैं वो rahu का असर रहने वाला है। ठीक है, अब rahu का कौन सा घर है? बारहवां घर, इकलौता। अब जिस वक्त शनि में rahu का असर आएगा, स्टार्ट होगा, तो चार, आठ, दस, ग्यारह तो एक्टिव रहेंगे ही रहेंगे, साथ ही साथ ग्यारहवां डबल हो जाएगा और बारहवां घर भी एक्टिव हो जाएगा। यानी इलेवेंथ हाउस rahu की प्लेसमेंट की वजह से, बारहवां घर rahu का पक्का घर होने की वजह से प्रोमिनेंटली एक्टिव रहेगा। ठीक है, यानी शनि के पहले दो सालों में ग्यारह और बारह का असर ज्यादा होगा। ये चार, आठ, दस, ग्यारह तो एक्टिव रहने ही है छह साल। सबसे पहले हम शनि समझते हैं। जब शनि का असर एक्टिव होगा, शनि की उम्र शुरू होगी, तो आठ, दस, ग्यारह कौन कौन से घर हैं, किन किन चीजों को रिप्रेजेंट करते हैं? आठवां अचानक प्रॉफिट, अचानक लॉस। दसवां घर हमारा प्रोफेशन, career, बिजनेस। यानी असल में इसका वर्ड है दसवें घर के लिए जो सही वर्ड यूज करते हैं ना, वो होता है प्रोफेशन, कि हम काम क्या करते हैं।
ठीक है। दसवां घर बिजनेस के लिए भी है, ठीक है, और प्रोफेशन मेनली है। सातवां घर जॉब के लिए होता है, ठीक है। ग्यारहवां घर क्या है? प्रॉफिट्स या इनकम। एक फर्क आप लोग हमेशा याद रखना, उन्होंने लिखा है अच्छा ग्रह तो अच्छा करेगा ही करेगा, लेकिन ग्रह ग्यारह अगर मंदा होवे, असर में सबसे उमदा हो, मतलब कि ग्यारहवें घर में अगर मंदा ग्रह भी है ना तो वो भी फायदा देगा। क्यों फायदा देगा? क्योंकि चाहे आपका जो है वो अपने बिजनेस से या जॉब से फायदा हो रहा हो, चाहे नुकसान हो रहा हो, चाहे कुछ भी हो रहा हो, इनकमिंग यानी कमाई इंसान की रुकती नहीं है, कम ज्यादा हो जाती है। जो बंदा एक बार कमाना शुरू कर दे ना, उसकी कमाई कम या ज्यादा हो जाती है, बंद नहीं होती, इनकमिंग आती रहती है, बशर्ते जब तक वो बंदा कोई ना कोई कर्म कर रहा है। यानी शनि आपको देता रहता है, वो देना बंद नहीं करता, घटाता बढ़ाता है, ठीक है। यानी कि जब तक शनि की उम्र चल रही है उस बंदे की इनकमिंग आती रहेगी, काम करता रहेगा, और अचानक प्रॉफिट अचानक लॉस होते रहेंगे। ये हर इंसान के साथ होते हैं। अचानक प्रॉफिट भी हर इंसान को होता है, अचानक लॉस भी हर इंसान को होता है, और काम भी इंसान करता रहता है। बहुत कम लोग होते हैं जो कोई काम नहीं करते, ठीक है ना। असल में वो भी उनकी नीयत होती है। अच्छा, अब ये स्टार्टिंग के जो दो साल जिसमें rahu रहेगा, उस वक्त क्या होगा कि इलेवेंथ हाउस के rahu की वजह से बृहस्पति मंदा रहेगा और वो इन सेल्फ मेड भी बनाएगा, प्लस बारहवें घर का असर बढ़ेगा। बारहवां घर क्या है? लग्जरियस खर्चे। rahu क्या है? इंसान की सोच, ठीक है। अब शनि क्या है, कहाँ बैठा है? शनि बैठा हुआ है फोर्थ हाउस में, यानी अपने घर में, ठीक है। तो जिस वक्त ये शनि का पीरियड शुरू होगा उस वक्त ये इंसान क्या करेगा? सूरज सपोर्ट कर रहा है बारहवें घर से शनि को, है ना। तो अब यहाँ पे क्या करेगा ये इंसान कि जिस वक्त शनि में rahu का पीरियड आएगा उस वक्त ये इंसान की सोच, rahu चलना है ना पहले, rahu हमारी सोच है, तो ये इंसान कमाई बढ़ाने की सोचेगा, ठीक है। और सूरज क्या है? सेल्फ, यानी मैं खुद, कि मैं अपना एक बढ़िया लग्जरियस घर बना सकूं। लग्जरियस खर्चा यानी बड़ा खर्चा करना, ठीक है ना, यानी कि काम करूं, मेहनत करूं, अपना प्रॉफिट्स कमाऊं, अचानक से बल्क प्रॉफिट्स हों और मैं लग्जरियस खर्चे करके अपना घर बड़ा बना सकूं, ऐसी सोच ये इंसान रखेगा शनि में rahu के पीरियड में। लेकिन उस वक्त होगा क्या, बृहस्पति मंदा है चंद्रमा के साथ, आठवां घर खाली है, बृहस्पति खराब हो जाएगा, फाइनेंशियल लॉस भी होगा। अब उसको लॉस भी कह सकते हो, खर्चे भी कह सकते हो, पैसे की वेस्टेज भी कह सकते हो, वो हो या ना हो अलग बात है। मंगल बद है, चंद्रमा कमजोर पड़ जाएगा, तो ये डिपेंड करेगा कि उस इंसान की दुरुस्ती कैसे है, प्लैनेट्स का प्रोपोर्शन कैसे है। लेकिन हाउस एनर्जी वाइज उस इंसान की सोच यही रहेगी कि मुझे अपना घर बढ़िया बनाना है। अब यहां पर आप इसको ये नहीं कह सकते कि बृहस्पति मंदा है तो उसके लॉस ही होंगे। बृहस्पति एक्सपैंड करता है, मंदा एक्सपैंड यानी कि लोन लेने की भी सोचेगा कि मैं कर्ज लेकर के अपना बड़ा घर बना लूं, क्योंकि rahu क्या है, कर्जा, और वो कहां पे है, इनकमिंग में। बुध क्या है, डॉक्यूमेंट्स। तो ये कर्जा लोन अप्लाई करके अपना बड़ा घर बनाने की प्लानिंग कर लेगा। समझ आ गई, इतना क्लियर हो गया। अब उस चीज में टाइम कितना जाता है, घर बनने में कितनी देर लगती है बताओ?
Minimum two years.
दो दो तीन साल तो लग ही जाते हैं।
लग जाते हैं ना। अब आप ये तो कह नहीं सकते कि आज रात को मैं सोया था, सुबह मैं मार्केट में दही लेने गया तो आते आते मैं घर खरीद लाया मम्मी, ऐसे तो नहीं होता ना। वो मैं उधर से निकल रहा था इसलिए मैं घर ले आया, ऐसे नहीं होता। घर बनने में डेढ़ दो तीन चार साल तक भी लग जाते हैं, ठीक है। अब उसके बाद जब rahu का पीरियड खत्म हो गया, फिर क्या होगा, फिर आएगा पीरियड बुध का, ठीक है जी। अब बुध के पीरियड में क्या होना है, अब बुध के पीरियड में इलेवेंथ हाउस तो एक्टिव रहेगा, इलेवेंथ में प्लेसमेंट है। बुध के घर कौन कौन से हैं, छठा घर, सातवां घर। अब उस वक्त हाउसेस कौन कौन से एक्टिव रह गए, चार, छह, सात, आठ, दस, ग्यारह। अब बारहवां घर खत्म हो गया, ठीक है। तो अब ये चीजें चेंज कब होना शुरू होंगी, जब श-, अ, बुध का दशा जब शुरू होनी है ना, दो साल जब शुरू होने हैं, उससे दो से तीन महीने पहले पहले ऐसे चेंजेस आने शुरू हो जाएंगे लाइफ में, क्योंकि प्लैनेट को अपना प्लेटफॉर्म क्रिएट करना पड़ता है।
ठीक है ना। तो उसमें कम से कम 43 डेज, ज्यादा से ज्यादा 100 डेज लगते हैं। इसलिए किसी भी प्लेनेट की दशा बदलने से कम से कम तीन महीने पहले उसके तरह के चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं लाइफ में। इसी वजह से सिम्टम्स पूछे जाते हैं कि कैसे चेंजेस आ रहे हैं लाइफ में। ठीक है। अब जिस वक्त बुध का पीरियड आएगा उस वक्त क्या होगा, छठा सातवां घर एक्टिव होना है। छठा घर लोन का है, कर्जे का। सातवां घर डेली इनकम का है। इसका जो rahu का फेज गया था उसमें इसने सोच डेवलप करी कि मुझे घर लेना है, ठीक है, मैं लोन लेकर के घर बनाऊंगा। और वो डेढ़ साल कम से कम उसकी प्लानिंग में रहेगा कि मैं थोड़ा बैकअप जनरेट कर लूं, थोड़ा मैं लोन के लिए प्रिपेयर कर लूं, अगर ईएमआई बाउंस होगी उसके लिए पहले मेरा बैकअप बैंक में होना चाहिए। वो डेढ़ साल इसका जो है वो उस प्रिपरेशन में रहेगा कि मैं लोन लेकर के घर खरीदूं। और जब बुध का पीरियड आएगा उस वक्त वो लोन अप्लाई करेगा, अगर उसके पास इस डेढ़ साल में बैकअप जनरेट हो गया थोड़ा बहुत तो। बुध के पीरियड, शनि में जब बुध का पीरियड आएगा उस वक्त उसने छठा घर लोन अप्लाई करना है अपनी डेली इनकम को ध्यान में रखते हुए कि मेरे पास कितनी मेरी सैलरी आती है, मेरी जॉब स्टेबल है, उसमें से ईएमआई कितनी कटेगी, मेरे खर्चे कितने होंगे, अगर मान लो कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्चा पड़ गया तो मैं जो मेरे पास पहले बैलेंस है उसमें से ईएमआई जा सके, समझे। और उसके बाद ये फ्यूचर को भी हर इंसान ध्यान में रखेगा कि आने वाले दस साल मेरी जॉब या सैलरी के लिहाज से मैं अपने लोन को पे ऑफ कर सकूंगा कि नहीं, क्योंकि आप भी कोई भी बंदा कर्जा लेने से पहले ये तो सोचेगा ना कि मैं कितना कर्जा ले सकता हूं या कितना मैं भर सकता हूं, मेरी इनकम कितनी है। तो पहले स्टार्टिंग में rahu के फेज में हर इंसान यही सोचेगा, ये इंसान ये सोचेगा कि मैं कितना कर्जा लूं, कैसा घर लूं, किस हद तक लूं। बुध के पीरियड में उसने लोन अप्लाई करना है और अपनी डेली इनकम को लिहाज से फिर आठ दस ग्यारह यानी कि फायदा नुकसान तो चलना ही है, काम उसने करना है। बुध ग्यारह फिर उसका असर दो में पहुंचना है, यानी पैसे के घर में, कि मुझे मेहनत करके ज्यादा से ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फायदे, प्रॉफिट्स एट हाउस, ज्यादा से ज्यादा मेहनत करके अपने इनकम सोर्सेज को बेटर करके मुझे फर्दर लोन को जल्दी उतारना है। क्लियर? शनि के बुध के पीरियड में इन दो सालों में ये बंदा अपना घर ले लेगा।
और जिस वक्त शनि में शनि का असर आएगा उस वक्त क्या होगा, छठा सातवां घर भी खत्म हो जाएगा। उसने फिर उसके बाद लोन नहीं लेने, फिर रह जाएँगे सिर्फ आठ दस ग्यारह और चार, वो अपने घर में आ जाएगा। ठीक है। और उसके बाद शनि की रूट्स में क्या है, सिर्फ बुध और rahu. वो अपने घर में रही जाएगा और ये सोचेगा कि मुझे लोन से रिलीफ कैसे मिले जल्दी से जल्दी, और वो सिर्फ उसकी मेंटल स्ट्रेस रह जाएगी लोन को पे ऑफ करने की, क्योंकि ग्यारहवें का असर कहाँ पहुँच रहा है, सेकंड हाउस में। सेकंड हाउस क्या है हमारा, पैसे का घर और सबकॉन्शियस माइंड, जो कि सिर्फ दिमागी स्ट्रेस की लोन को उतारना है। समझ आया कि common sense plus astrological techniques का इस्तेमाल करके पिन पॉइंट Predictions कैसे करते हैं।